एसबीएसपी के मुख्य प्रवक्ता अरुण राजभर जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अरुण जी, नतीजे जो आ रहे हैं उसको देखकर क्या कहेंगे? समाजवादी पार्टी तो लगभग सभी सीटों पर बढ़त बनाकर रखी हुई है।
देखिए, नतीजों से ना ही 2024 पर कोई इफेक्ट होगा और ना ही इस पे कोई असर होगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि श्री अखिलेश यादव जी अपने पिताजी की वरासत को बचाने में कामयाब होंगे, बस इतना ही उनके लिए काफ़ी होगा। दो सीटें थी, मैनपुरी और रामपुर, दोनों उनकी परंपरागत सीटें थी और मजबूती से देखा जाएगा तो जसवंत नगर और करहल में जसवंत नगर चाचा के साथ आने से थोड़ा सा बढ़त उनको मिल गई, लेकिन जहां से ये विधायक हैं वहां जितना बढ़त जसवंत नगर में हुआ उतना बढ़त करहल में नहीं हुआ। बाकी किसने अब उठाकर देखिए भौगांव और मैनपुरी में बहुत ज़्यादा फासला नहीं है। खैर वहाँ चुनाव संवेदनाओं का चुनाव था, सहानुभूति का चुनाव था। हर मतदाता, नेताजी ने जो बोया था श्री अखिलेश यादव जी और अपने पत्नी को उन्होंने मैदान में उतारकर उसी को काटने का प्रयास किया है। तो खैर उससे बहुत, इससे बहुत आने वाले चुनावों में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैंने पहले भी चुनाव देखा है, चाहे गोरखपुर चुनाव समाजवादी पार्टी चुनाव जीती थी, गोरखपुर के बाद फूलपुर जीती, नूरपुर जीती, लेकिन क्या इफेक्ट हुआ? बाकी चुनाव जब नॉर्मल आए, जनरल चुनाव, सब पे सब हार गए। तो इससे बहुत उत्साहित भी नहीं होना चाहिए कि हमने जीत लिया, अब हमारे साथ चाचा आ गए तो तोप चला देंगे। तो चाचा तो पहले भी आए थे 2022 में, तीर तो नहीं चला पाए मैनपुरी सदर सीट पर, क्या भौगांव सीट पर तो नहीं चला पाए, वहां बीजेपी चुनाव जीत गई। तो आने वाले समयों में इससे ये लोग कयासबाजी ये करने लगेंगे कि पहले तो ये आरोप लगा रहे थे कि ईवीएम में गड़बड़ी हो रही है, प्रशासन हमारा साथ नहीं दे रहा है। मैं देख रहा हूं कि जितने समाजवादी पार्टी के नेता हैं, कहीं से ये जुबान से अब नहीं निकल रही है कि प्रशासन हमारे साथ अन्याय कर रहा है, ईवीएम में गड़बड़ी है। अब जीत रहे हैं तो बहबाई निर्वाचन आयोग सही है, अब प्रशासन सही है, सारा मशीनरी सही है, अब कहीं कोई गड़बड़ी नहीं है। अब तो गड़बड़ी साफ हो जाएगी। बीजेपी अपने मंथन करेगी कि हम चुनाव कैसे हारे हैं। अब देखिए, एक वहाँ जो नाराजगी का वोट है उत्तर प्रदेश में, खासतौर से समाज की एक बीमारी है, चाहे वो बेरोजगारी का हो, महंगाई का हो, बिजली के बिल का हो, किसान की आमदनी का हो, उन सब मसलों पर इस चुनाव में कोई चर्चा नहीं है। चर्चा सिर्फ और सिर्फ नेताजी को श्रद्धांजलि, चाहे वो रामपुर का चुनाव हो, चाहे खतौली का चुनाव, सब सब नेताजी का एकदम राग अलाप रहे थे कि नेताजी को श्रद्धांजलि दिया जाएगा और दिया जा रहा है। जनता ने आ, शायद उसी मूड में वोट किया है।
नहीं, लेकिन इससे पहले जब हमारी आपकी बातचीत हुई थी तो आपने कहा था कि समाजवादी पार्टी खाली माहौल बना रही है, इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा और कहीं ना कहीं चुनाव की बढ़त जो है किसी और पार्टी को मिल जाएगी। लेकिन अब आप इसके उलट कह रहे हैं कि आ, उनको संवेदनाओं का फ़ायदा मिल गया।
मैंने कहा था कि दलित मतदाता जिधर जाएगा परिणाम उधर जाएगा। हमने ये कहा था कि वहां के दलितों पर वो निर्भर करता है कि परिणाम किस तरफ जाएगा। हमने ये नहीं कहा था कि बीजेपी के साथ जाएगा, सपा के साथ जाएगा। जनता के बीच में जितना इनके बीच में जो अपने संदेश को पहुंचाएगा और जो मतदाताओं के बीच में जगाने का प्रयास करेगा उसके पक्ष में जाएगा। देखिए, खासतौर से आ, ये बार बार हम कह रहे हैं कि श्री अखिलेश यादव जी पूर्व के जितने चुनाव हुए हैं और वर्तमान के मैनपुरी चुनाव को उठाकर देख के जितना आ, सेंटर पॉइंट बना करके वहां काम किया है उतना खतौली काम कर पाए ना रा, राम, रामपुर काम कर पाए। तो वो एक तरीके से नेताजी के निधन के बाद उस सीट को बचाना उनके लिए चुनौती था और उसी को वो पूरा सेंटर बना करके पांचों विधानसभा में जितना समय दिया उठा कर देखिए, रामपुर में उतना समय दिए हूं, खतौली में उतना समय तो नहीं दे पाए। तो ये वहां की जनता की जीत होगी कि जनता ने नेताजी को आज भी अपना आशीर्वाद बनाए रखा है और उन्हीं के नाम पर वोट किया है। अब आने वाले भविष्य में जो चुनाव होंगे, अब नेताजी के नाम पर कितना वोट मांगा जाएगा, कि काम के नाम पर वोट मांगा जाएगा, कि विकास के नाम पर वोट मांगा जाएगा, वो तो देखना समय की बात।
मतलब हम इसे ये कह सकते हैं कि जो 2024 के ट्रायल के तौर पर इसे देखा जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं आप मानते।
कुछ नहीं है। ये 2024 दूसरा रिपोर्ट होगा। ये देखिए क्या है, ये इस निधन का वोट होता है और एक जनरल वोट होता है। एक विकास के नाम पर, काम के नाम पर, योजनाओं के नाम पर वोट मांगना अलग होता है। अभी गो, गोला गोकर्णनाथ में चुनाव हुआ, वहां निधन पर ही वोट मांगा गया ना, निधन हुआ वहां वोट लोगों ने मांगा, प्रत्याशी भाजपा का जीता। तो अब उसमें हमें कहते हैं कि बीजेपी की योजनाओं की जीत है तो इसकी जीत है, उस सिंपैथी का जीत है। और ये भी, ये सारे समाजवादी के बड़े नेता छोटे नेता यही कह रहे थे कि सिंपैथी नेताजी नहीं है, हम लोग अकेले हो गए हैं, अब उनकी ज़रूरत समाज को है, ये है। तो जनता ने कहा ठीक है नेताजी नहीं है, नेताजी बहुत समय तक जनता के बीच में काम किए, मैनपुरी इलाका को सेंटर बना करके पूरे प्रदेश की राजनीति नहीं देश की राजनीति में एक चेहरा थे नेताजी, उत्तर प्रदेश के तीन बार मुख्यमंत्री रहे, तो जनता कैसे उनको नकार देगी या उनका साथ कैसे छोड़ देगी। लेकिन बीजेपी ने भी जो प्लान बनाया था, ये उनकी रणनीति पर समाजवादी पार्टी सेंटर हो गई। जो बाहर निकलकर काम करना चाहिए तो भाजपा की रणनीति ने उनको सेंटर बना दिया कि अब आपको इस घर से निकलकर बाहर नहीं जाने देंगे। तो वही हुआ है। आपने देखिए लड़ाई बहुत बढ़िया लड़ी है। हाँ, एक शिकायत बहुत जबरदस्त है कि वोटर लिस्ट की शिकायत, समाजवादी पार्टी हो चाहे बीजेपी हो चाहे जो भी चुनाव लड़ रहे पार्टियां, जब सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी इस बात को 2022 में कही कि वोटर लिस्ट में जिंदा आदमी को मृतक घोषित कर दिया जा रहा है, वोटर लिस्ट में डिलीट, जिंदा आदमी डिलीट हो गया, उसका वोटर लिस्ट में नाम है नहीं। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी जब इस बात को सहमति बताने की बात करती है कि सभी राजनीतिक दल सहमत हों कि जो पंचायत और नगर पंचायत चुनाव में जिन वोटर लिस्टों से वो मतदान होते हैं उसी वोटर लिस्ट से अगर विधानसभा और लोकसभा के मतदान हो तो ये शिकायत नहीं आएगी। आखिरकार 2022 में क्या ये शिकायत नहीं आई? बीस बीस हजार एक एक विधानसभा में वोट, वोट काटे गए। तो इन वोटर लिस्ट की दुरुस्तीकरण कराने के लिए निर्वाचन आयोग को सभी राजनीतिक दलों की सहमति से ये फैसला करना चाहिए कि पंचायत चुनाव और नगर पंचायत के वोटर लिस्ट से लोकसभा विधानसभा चुनाव कराए तो आगे जो वोट परसेंट, जैसे 30 परसेंट बत्तीस परसेंट रामपुर में पड़ रहा है, 50 परसेंट से नीचे अन्य लोकसभा विधानसभा में पड़ रहे हैं, तो उसके मार्जिन बढ़ेंगे। मार्जिन बढ़ेंगे तो मतदाता जो बार बार अपना वोट बढ़ाने के लिए बूथों का दौरा करता है, बीएलओ के पास जाता है, अधिकारियों के पास जाता है, वो दूरी खत्म हो जाएगी और वो बीमारी खत्म होगी। और जो निर्वाचन आयोग की एक मंशा होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदान हो, वो मतदान सामने दिखता। लेकिन अब सभी राजनीतिक दल हार जाते हैं तो ईवीएम को दोष देते हैं, वोटर लिस्ट को दोष देते हैं, जीत जाते हैं तो उसी का डफली बजाते हैं।
चलिए, बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। सुहेल देव, भारतीय समाज पार्टी के मुख्य प्रवक्ता अरुण राजभर को आप सुन रहे थे। और साफ तौर पर यह भी कहा है कि चुनाव से पहले कई राजनीतिक दल जो हैं ईवीएम पर दोष मढ़ते हैं और चुनाव अगर उनके पक्ष में आता है तो ईवीएम भूल जाते हैं। हालांकि इस बात को भी कहा है कि 2024 के चुनाव के ट्रायल के तौर पर इन उपचुनाव के नतीजों को ना देखा जाए। वीडियो जर्नलिस्ट सूफी खान के साथ आदर्श सिंह, न्यूज़ नेशन, लखनऊ।